हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Prabhash Mishra पर। दोस्तों, आज से कुछ महीने पहले हमारे रेल मंत्री जी ने दरभंगा से सहरसा तक की जो सीधी ट्रेन है, डेमू एक्सप्रेस ट्रेन, इसकी शुरुआत की थी। और दोस्तों, तब से लेके आज तक ये जो डेमू ट्रेनें हैं ये चल रही हैं, किसी भी प्रकार की रुकावट नहीं आई है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे रुकावट से ज़्यादा लोगों को उम्मीद ये थी कि इन ट्रेनों का अपग्रेडेशन होगा, यानी कि यहाँ पे लंबी दूरी की ट्रेनें भी चलाई जाएंगी। लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। यहाँ पे ना तो कोई इंटरसिटी ट्रेन चली है, ना ही कोई दिल्ली की ट्रेन चली है। लेकिन दोस्तों, अब यहाँ पे एक डेडलाइन आई है, जिसके बाद इस रूट रेल रूट पे लंबी दूरी की ट्रेनों का चलना एक प्रकार से सुनिश्चित है। दोस्तों, क्या यहाँ पे डेडलाइन आई है, क्या बताया गया है, आज के इस वीडियो में इस बारे में बात करेंगे पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों, रिक्वेस्ट करूँ मेरा आपसे आग्रह, यदि भी सब्सक्राइब नहीं करें सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय भी जरूर बताएं। और कोई शिकायत आपका है तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे बात करें कि कैसे आने वाले समय में इस रेल रूट पे लंबी दूरी की ट्रेन चल सकती है, तो यहाँ पे सबसे बड़ा कारण है इलेक्ट्रिफिकेशन। हमारी भारतीय रेलवे अभी इलेक्ट्रिफिकेशन कर रही है दरभंगा से सहरसा तक के रेल रूट का। और यहाँ पे सबसे बड़ी खुशखबरी ये आई है कि बासठ किलोमीटर का जो रेल सेक्शन है, यानी कि सकरी से निर्मली, इसमें इलेक्ट्रिफिकेशन का जो काम है इस साल दिसंबर तक कर लिया जाएगा और दिसंबर के महीने में ही यहाँ पे इलेक्ट्रिक ट्रेनें चलने लगेंगी, जिसके बाद निश्चित तौर पे यहाँ पे जो लंबी दूरी की ट्रेन है वो मिलेगी। दोस्तों, यदि हम यहाँ पे भी काम की बात करें तो अभी यहाँ पे पोल्स तो बिछाए जा चुके हैं, इसके बाद ओवरहेड वायर लगाने का काम चल रहा है जो कि काफ़ी तेज़ गति से चल रहा है, जिस कारण से एक बात तो बिल्कुल सुनिश्चित है कि दिसंबर तक यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन का काम खत्म होगा, फिर इलेक्ट्रिक ट्रेनें चलेंगी और इलेक्ट्रिक ट्रेनों के चलने के साथ ही साथ जो लंबी दूरी की ट्रेनें हैं उनकी एंट्री भी सुनिश्चित हो जाएगी और जो इंटरसिटी और लंबी दूरी की जो ट्रेनों की डिमांड होती रही है वो भी पूरी हो पाएगी। अब दोस्तों, हमें देखना होगा कि क्या यहाँ पे काम पूरा होता है या नहीं। वैसे इस बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। इतना ही, मिलेंगे के साथ, जय हिंद, जय भारत।